हाय दोस्तों, Rajwant Singh Mohali property Gurukul में आपका हार्दिक स्वागत। और जो आज का टॉपिक है वो फाइनेंशियल एजुकेशन के ऊपर। फाइनेंशियल एजुकेशन के ऊपर क्या हम करोड़ों रुपए जो आदमी सपना भी नहीं ले सकते वो आदमी क्यों नहीं ले सकते, क्यों नहीं कमा सकते, क्यों बड़े बड़े चीज़ का सपना नहीं ले सकते। नेपोलियन हिल की किताब think and grow rich, यदि आप उसका टाइटल ही देख लो, think and grow rich, सोचो और अमीर बनो, सोचो और अमीर बनो। दोस्तों वो कहता सोचो तो सही, ज़्यादातर हमारे लोग ये सोचते ही नहीं कि हम करोड़ों रुपए की बात कर सकते हैं, करोड़ों रुपए कमा सकते हैं। भाई जब तक हम सोचेंगे नहीं, ये कुदरत का नियम है, जो मांगे ठाकुर अपने ते सोई सोई देवे, नानक दास मुख ते जो बोले इया उगा सच होवे। मतलब जब आप अपने जुबान पे कोई चीज़ लाओगे तभी मिलेगी आपको। आपका ठाकुर बहुत बड़ा है, वो देगा वही आपको। जो मांगा है ठाकुर अपने ते सोई सोई देवे, वो सब कुछ देता है जो मांगोगे। नानक दास मुख ते जो बोले, जो आप मुंह से बोलोगे इया हुआ सच होवे। भाई जो आदमी छोटे लेवल की बात या छोटे लेवल तक रहते हैं, आगे सोच नहीं पाते, आगे कोई बात अपने मन में नहीं ला पाते, या अपनी ज़िंदगी संतुष्टि को बोल के जीते हैं कि हमें तो ज़िंदगी में संतुष्टि चाहिए। दोस्तों ये बोलने की बातें हैं, ये धार्मिक पंडाल में अच्छा लगता है, कोई संतुष्ट नहीं है। मैं अपनी ज़िंदगी में जितने बंदों ने मेरे को कहा है कि हम ज़िंदगी में संतुष्ट है, वो आदमी सब के सब बहस में हारे हैं। वो क्यों? कोई बंदा संतुष्ट नहीं है। दो दो रुपये चार चार रुपये बचाने के लिए तो हम लाइनों में खड़े हैं। सब्सिडी कहीं से मिलती हो तो फिर हम लाइनों में खड़े हैं। कहीं भी कुछ भी कोई फ्री में कोई चीज़ मिलती है हम फिर लाइनें लगाए बैठते हैं। तो कहाँ से संतुष्ट हो जाएंगे? जो आदमी कहता है मैं ज़िंदगी में संतुष्ट हूँ, बिल्कुल झूठ बोलता है वो। मतलब वो आदमी, जो आदमी अपनी ज़िंदगी में संतुष्ट है वो तो कुछ नहीं करेगा, फिर वो मोबाइल फ़ोन क्यों रखा है उसने, फिर उसने कार क्यों रखी है? क्योंकि फिर जो पीछे संतुष्टि थी, जो बुजुर्गों के साथ संतुष्टि थी, फिर वही संतुष्टि हमारे पास रहनी चाहिए थी। तो वो संतुष्टि नहीं है, वो कहने की बात है। सो दोस्तों Think and grow rich का मतलब यही है, जो आदमी करोड़ों के सपने लेने शुरू कर देता है, चाहे वो गरीब करके ही हो। एक एमवे कॉरपोरेशन में किसी कोई बंदा काम करता था, उस उसका बाप झाड़ू झाड़ू लगाता था, स्वीपर था, और उसने अपना प्लेन लिया सिंगापुर में। तो जो आदमी करोड़ों में सो, सोच सकता है, करोड़ों के पास सोचनी शुरू करेगा, चाहे वो कहीं भी पैदा हुआ हो, वो आदमी आगे बढ़ जाएगा, करोड़ों रुपए कमा लेगा। यदि आप सोच ही नहीं सकते तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते। दोस्तों, अपने कोई आदमी गरीब क्यों है? गरीब इसलिए नहीं कि उसने धन कम कमाया है, नहीं, गरीब इसलिए है कि उसने बड़ा करने की सोची नहीं कभी। यदि वो बड़ा करने की सोच लेता तो उसको कोई परेशानी नहीं आ सकती थी। सोचो, आप बड़ा सोचोगे ठीक है, तो आपको चैलेंज आएंगे, प्रॉब्लम्स आएंगी, आने दो, क्या दिक्कत है। तो जब प्रॉब्लम्स आएंगी, जब चैलेंज आपको चैलेंज आएंगे, तो चैलेंज को हम मैनेज कर लेंगे ना। रिस्क मैनेजमेंट सीख लो, आप कैसे रिस्क लेना है, कैसे उसको करना है। रिस्क को मैंने royal income sources after knowledge, risk चार शब्द royal income sources after knowledge का है। तो दोस्तों, think and grow rich का मतलब यही है, सोचो, आप अपने दिमाग में आज नया बीज डाल दो कि आपने बड़ा करना है, जो जो आप चाह रहे हो वो करना है। यदि आप चाहोगे तो हो जाएगा। आप जीरो लेवल पर हो तो आप लकी हो। उन आदमियों को देखो जिन आदमियों की फैक्ट्री में आग लग गई, जिन आदमियों को एक्सीडेंट में नुकसान हो गया, कुछ और हो गया, वो आदमी भी दोबारे खड़े हो गए, करोड़ों रुपए कमा के अरबपति दोबारे बन गए। वो कारण क्या है कि उनके दिमाग में करोड़ शब्द पहले से ही था। नीचे गिर गिर गए, ये हालात हैं, नीचे गिर गए, लेकिन करोड़ शब्द, करोड़ों शब्द उनके दिमाग में थे, वो उसी तरीके से ऊपर उठते चले गए। आज लेवल ये था, कल ये हो गया। तो दोस्तों, सोचना शुरू करो। आप सोचोगे तभी बढ़ोगे। मैं हमेशा कहता हूँ, मत्था टेकना और मत्था मारना दोनों में बहुत फ़र्क है। जितना मर्जी मत्था टेक लो, जितना आप मत्था मारने से, एनालिसिस करने से, चिंतन करने से, मंथन करने से आप में कॉन्फिडेंस आएगा, आप में ग्रोथ आएगी, वो कहीं नहीं आ सकती। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। ध्यान रखें अपना, सीखते जाओ, बढ़ते जाओ। जितना पढ़ते जाओगे उतना आप बढ़ते जाओगे, उतना आप में कॉन्फिडेंस आता जाएगा। बड़ा सोचने की आदत डालें। जो आदमी बड़ा कर रहे हैं, बड़ा पा रहे हैं, उनके चार हाथ नहीं हैं, उनके दो जुबान नहीं हैं, उनके दस टांगे नहीं हैं, सिर्फ वो बड़ा सोचते हैं। हम कहते हैं आदमी बड़ा हो गया, बड़ा आदमी का ये मतलब नहीं कि उसके चौरासी नंबर की शर्ट आनी शुरू होगी, पहले बयालीस की आती थी। नहीं, बड़ा मतलब उसने बड़ा सोचना शुरू कर दिया है।
बड़े डिसीजन लेने शुरू कर दिए, इसलिए बड़ा हुआ वो आदमी। बड़ा बड़ा होने का मतलब ये नहीं है कि उसकी जो पाँव में सात नंबर का जूता आता था बारह नंबर का आना शुरू हो गया, नहीं, बड़े का मतलब है वो बड़ा सोचना शुरू कर दिया और बड़े डिसीजन लेने शुरू कर, शुरू कर दिए उसने। दोस्तों बने रहो इस चैनल के साथ, ऐसी मोटिवेशनल वीडियो रियल एस्टेट के ऊपर, जनरल टॉपिक के ऊपर मैं आपको देता रहूँगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो का टॉपिक आपको पसंद आएगा। यदि ये वीडियो का टॉपिक पसंद आता है तो आप लाइक और शेयर करने के साथ साथ अपने दोस्तों के साथ इसकी चर्चा भी कर लेना, ताकि दोनों सब सभी दोस्त इसका फ़ायदा उठा सकें। आपके मन में कुछ होगा, कुछ सामने वाले के मन में होगा। जब हम एक्सचेंज ऑफ थॉट्स करते हैं तो फिर उनमें से हमारी ग्रोथ बढ़ती है। व्हेन आइडियाज़ हैव सेक्स, जब सारे आइडियाज़ मिलके करते हैं तो आगे जाके वो नए के नए नए आइडियाज़ को भी जन्म देते हैं। दोस्तों आज के लिए इतने, मिलता हूँ जल्दी नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखें, पढ़ते रहें और बढ़ते रहें।